पागलों की तरह ये कर रहा है वो कर रहा है, स्कोर उसका फिर भी के माइंड में आता है यार चाह बना लेने हैं, थोड़ा जिहा भुजिया ले लेने नाल, चल खांदे खांदे थोड़ी थोड़ी वीडियो, हर्ष बेनीवाल दी नवीं वीडियो आई, नहीं लगाता ऑनलाइन ही लगाता हूँ। तब मेरे माइंड में सिर्फ एक चीज़ घूमती है, रिजल्ट। इंस्टीट्यूशन में मैं जॉब करता था, वहाँ पे कई बार रीडिंग का टीचर नहीं आता तो मैं हेड को बोल के एज अ रिप्लेसमेंट उसको बुला। मिस्टेक को घर जाके ना भाई कित्थे देखना, मजा आना तुसीं घरे जाके अपनी किताब खोल लेनी तो देख लेना भी मेरे आ बैंड स्कोर आए मेरे इत्थे। ते पंजाबी में बोलते हैं ना कि दूजे दी दाल च घ्यो वध लगदा है। क्या रीजंस हो सकते हैं कि आपका दोस्त या आपका रिलेटिव 15 या 20 दिन पढ़ के 7 या 7.5 स्कोर लेके आ जाता है एंड आप एक या दो मॉड्यूल्स में 5.5 या 5 पे अटके रहते हो, 4 से 5, 5 से 6, 8 महीने, एक साल, डेढ़ साल, 2 साल, इवन 3 साल तक के स्टूडेंट्स भी हैं। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है? देखो आज की वीडियो में दो इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट्स के बारे में बात करेंगे। वो दोनों आस्पेक्ट्स में एक एक प्रॉब्लम है एंड उनका एक एक सोल्यूशन है जो काफ़ी बेनिफिशियल है। अगर आपको समझ आ गई, विद एग्जांपल्स बताऊंगा, अगर आपको वो चीज़ क्लियर होती है तो आपका स्कोर अप होने के चांसेस ज़्यादा हैं। दोनों आस्पेक्ट्स को शेयर करने के बाद मैं एक एग्जाम्पल, बहुत बढ़िया एग्जाम्पल आपके साथ शेयर करूंगा। एक रियल लाइफ एक्सपीरियंस है मेरा खुद का एंड वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि हमेशा ही आपको पता है अगर आप, आ, चैनल पे पुराने जुड़े हो मेरे साथ तो मैं हर वीडियो में रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस, एग्जांपल्स की बात करता हूँ जो बहुत ज़्यादा रिलेट करती हैं IELTS के साथ। एंड कितने स्टूडेंट्स के अच्छे अच्छे कमेंट्स आए मैं ज़रूर शेयर करूंगा। तो एक बार बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So this is Japneet, welcome back to my channel. I hope you guys are good. First of all बात करेंगे प्रोडक्टिविटी की। ये one of the two aspects है, दो एस्पेक्ट हैं, उसमें प्रोडक्टिविटी सबसे पहला एस्पेक्ट है, ठीक है। अच्छा, एक एग्जांपल से स्टार्ट करते हैं। देखो, एक स्टूडेंट 5-5 घंटे, 6 घंटे, 7 घंटे, 8-8 घंटे प्रैक्टिस करता है, दो-दो रीडिंग्स करता है दिन में, पागलों की तरह ये कर रहा है वो कर रहा है, स्कोर उसका फिर भी नहीं आ रहा। और एक स्टूडेंट मज़े से नेटफ्लिक्स देख रहा है, ठीक है, इतनी मेहनत भी नहीं कर रहा, लेकिन उसका स्कोर आ जाता है, ठीक है, 15 दिनों में, 10 दिन में उसकी परफॉर्मेंस दिखने लग जाती है, ठीक है। इनमें फ़र्क क्या है, दोनों तरह के स्टूडेंट्स में क्या डिफरेंस है कि वो बंदा 15 दिन में प्रिपेयर कर रहा है, पेपर दे रहा है, बैंड ले रहा है, और एक बंदा 6 महीने, 7 महीने, साल लगा रहा है, फिर भी उसका स्कोर नहीं आ रहा। तो सबसे पहले प्रोडक्टिविटी की बात कर लेते हैं। तो देखो गाइस, जो IELTS है वो आपकी 12th या ग्रेजुएशन या मास्टर के साथ उसका कोई लेना देना नहीं है, कोई कनेक्शन नहीं है। आप कितने मर्जी होशियार हो 12th में, कितने मर्जी नालायक हो, ठीक है, उसका IELTS के साथ कुछ लेना देना नहीं है, ठीक है, ये दोनों अलग चीज़ हैं। मोर ओवर जैसे मैंने पुरानी videos में बहुत बार एक्सप्लेन करा है कि भैया आपने अपने होराइजन को एक्सपैंड करना है, नॉलेज को बढ़ाना है, फिर ही IELTS क्लियर होगी। शायद अब तक आपको ये चीज़ क्लियर हो रही है कि हाँ भैया मैं सही कह रहा था, ये सच में वर्क करता है, ठीक है। चलो ये बात भी साइड में रख देते हैं, बट जो मेन बात है ना उसके बारे में बात करते हैं। एक एग्जाम्पल देता हूँ। जब आप एंजॉयमेंट कर रहे होते हो, बाहर अपने दोस्तों सहेलियों के साथ घूम रहे होते हो, तब आपके माइंड में ये चीज़ चल रही होती है, यार रीडिंग में स्कोर क्यों नहीं आ रहा मेरा, यार राइटिंग में स्कोर क्यों नहीं आ रहा, किस चीज़ में कमी है, स्पीकिंग में मैं अच्छे से मेरा कॉन्फिडेंस क्यों नहीं बूस्ट होता, ये चीज़ आपके माइंड में आती रहती है। एंड जब बात आती है पढ़ने की, तब आपके माइंड में आता है यार चाह बना लेने हैं, थोड़ा जिहा भुजिया ले लेने नाल, चल खांदे खांदे थोड़ी थोड़ी वीडियो देख लेने, कोई हर्ष बेनीवाल की नवी वीडियो आई है, <laughs> राइट। कभी कभी माइंड में आता है ना कि यार चलो आशीष चंचलानी की पुरानी videos देख लेते हैं, कुछ माइंड फ्रेश हो जाएगा, ठीक है। पता क्या, एक बार आप पढ़ना छोड़कर खाने की तरफ आपका ध्यान होता है, खाने के साथ ही मोबाइल हाथ में आ जाता है और उसके बाद पता ही नहीं लगता कि टाइम कहाँ से कहाँ हो गया। तो इसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है, एक अच्छा टाइम टेबल। मैंने अपने चैनल पे इतने टाइम टेबल्स शेयर करे हैं, चलो वो अगर आपको नहीं भी देखना, आप अपना खुद का अपने हिसाब से टाइम टेबल बनाओ, उसको फॉलो करो। जब मज़ा करना तो जी भर के मज़ा करो, ठीक है। तब बिल्कुल भी मत सोचो कि हाँ यार मेरा घर पे काम पड़ा है एंड ऑल that. जब पढ़ाई कर रहे हो तो पूरी मन लगा के, तब बाहर के बारे में सब छोड़ दो, मोबाइल है उसको साइड में फेंक दो, अपना स्टडी पे फोकस करो। एंड अगर आप दिन में छः घंटे ना सही दो घंटे भी पढ़ते हो ना, तो वो पूरा मन लगा के हंड्रेड परसेंट अपना दो उन दो घंटों में। अगर आपने ऐसे पढ़ना है कि हाँ चलो साथ साथ कुछ खाना खा लेते हैं, साथ साथ कुछ videos एक आध देख लेते हैं, ठीक है, फिर भैया आप चाहे छः घंटे पढ़ लो तब भी नहीं कुछ होगा। एक और एग्जाम्पल इसके दे देता हूँ। जब मैं ऑनलाइन क्लास लगाता हूँ, मैं ऑफलाइन नहीं लगाता, ऑनलाइन ही लगाता हूँ, तब मेरे माइंड में सिर्फ एक चीज़ घूमती है, रिजल्ट रेशो। अगर दस स्टूडेंट्स पेपर देते हैं मेरे ऑनलाइन क्लास से, तो उनमें से एटलीस्ट छः, सात या आठ या नौ के रिजल्ट तो एटलीस्ट आए, ठीक है। ऐसे नहीं कि सौ जनों ने पेपर दिया उसमें दस के रिजल्ट आ गए, मैंने वो शो कर दिए, नहीं, ये सेम चीज़ है। अगर आप दो घंटे लगा रहे हो ना, तो आपको ये होना चाहिए उसमें से एटलीस्ट पौने दो घंटे या डेढ़ घंटा तो आपका हंड्रेड परसेंट आप उसमें लगाओ और फिर उसका रिजल्ट मिलेगा। अगर वैसे ही रुक रुक के रुक रुक के आपने करना तो फिर वही है, छः घंटे भी चलेंगे, नो प्रॉब्लम। प्रोडक्टिविटी आपकी अच्छी होनी चाहिए, जितनी इनपुट है उतनी नहीं, थोड़ी सी उससे कम आउटपुट आनी चाहिए। इसी के साथ मूव करते हैं सेकंड एस्पेक्ट पे, जो कि है अपना एम, एक क्लियर एम। यहाँ पे भी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ अपने एक फ्रेंड की। ये ढाई तीन साल पहले की बात है, मेरा एक फ्रेंड है, वो बैंकर है, अभी वो बैंक में जॉब कर रहा है, बट मुझे पता है उसने स्टार्टिंग कैसे की। वो वेल क्वालिफाइड है। मैं उसको बोलता था कि यार तेरा बढ़िया, अगर तू बैंक में भी अगर नहीं हो रहा तो तू यहाँ पे भी जॉब कर सकता है, तेरे पास ये क्वालिफिकेशन, तेरे पास ये डिग्री है, ये मास्टर डिग्री है तुम्हारे पास। वो एक ही चीज़ बोलता है कि नहीं, मेरा क्लियर एम है, मैंने बैंक में जॉब करनी है तो करनी है, दैट्स इट। तो वो डेडिकेशन है, वो सेल्फ मोटिवेशन है उस बंदे के पास, वो आज बैंक में है। मुझे पता है जब ढाई साल पहले की बात है, जिस इंस्टीट्यूशन में मैं जॉब करता था वहाँ पे कई बार रीडिंग का टीचर नहीं आता तो मैं हेड को बोल के एज अ रिप्लेसमेंट उसको बुलाता था, उसको है ना two hundred, two hundred fifty rupees पर लेक्चर उसको प्रोवाइड करवाता था हेड को बोल के। तो ऐसे वो बंदा अपने पेपर की फीस, बैंक के पेपर की फीस कलेक्ट करता था, कुछ पेरेंट्स से ले लिए, कुछ फ्रेंड्स से ले लिए, कुछ ऐसे ले लिए लेक्चर्स लगा के। प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास क्लियर एम नहीं है। अगर है तो कई बार स्टूडेंट ऐसे भी बोलते हैं कि सर हम वर्क बहुत करते हैं, बट एक चीज़ आपको बता दूं कि भैया वर्क नहीं करते। जब आपको कोई बताता है ना कि आपकी मिस्टेक ये है, मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, तो वो आपकी ड्यूटी बन जाती है उसको क्लियर करना। वो आपकी ड्यूटी है कि वो मिस्टेक दोबारा रिपीट ना हो। अभी अगर आप वो चीज़ रिपीट करी जा रहे हो, आप अपनी मिस्टेक को घर जाके ना बई कित्थे देखना, मजाल है तुसीं घरे जाके अपनी किताब खोल लेनी तो देख लेना भी मेरे आ बैंड स्कोर आए, मेरे इत्थे ते मिस्टेक है, पंक्चुएशन गलत है मेरी, ये है वो, ना कित्थे जी। सो बी मैच्योर, जहाँ पे तुम्हें छः महीने लगेंगे वहाँ पे एक महीने में आपका काम हो जाएगा। अगर आप नई चीज़ें सीखने पे कम ध्यान दोगे और जो अपनी मिस्टेक्स हैं उस पे ज़्यादा वर्क करो। जैसे पंजाबी में बोलते हैं ना कि दूजे दी दाल च घ्यो वध लगदा है, वो चीज़ है। नई चीज़ आप जल्दी जल्दी ग्रैस्प करने की कोशिश करते हो और पुरानी पे वर्क ही नहीं करते भैया। मिस्टेक, स्पेलिंग मिस्टेक पहले वो होती रहती हैं और वो नई चीज़ आप सीख लेते हो ना आपको इम्प्लीमेंट करनी आती है ना उसके स्पेलिंग अच्छे से आते हैं। तो जो चीज़ आती है वो सीख लो, ठीक है। मिस्टेक्स नहीं करनी, पता है ये मिस्टेक होती है, सर मुझे बताते हैं, मैडम मुझे बताते हैं, तो ये आपकी ड्यूटी है उस पर वर्क करना, वो मिस्टेक्स को अवॉइड करो। तो ये तो थे दो इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट्स। अब बात कर लेता हूँ वो स्टोरी की। अभी क्या है कि कुछ साल पहले की बात है, मैं किक बॉक्सिंग कर रहा था और वहाँ पे एक सिटी है, मैं नेम नहीं लूँगा, वहाँ के जो फाइटर्स हैं वो गवर्नमेंट एकेडमी के अंडर फाइट करते हैं, ठीक है। डेली की उनको टू हंड्रेड रुपीज़ की डाइट मिलती है जिसमें नॉन वेज, प्रोटीन्स वगैरह जो भी चीज़ होती है सब कुछ मिलता है। अच्छे अच्छे कोच आते हैं आसाम से, अलग अलग जगह से, और इसका बेनिफिट उनको बहुत होता है। वो बंदे हर बार स्टेट चैम्पियनशिप में गोल्ड लेके जाते हैं। बट यू नो व्हाट, आपको जब बोलते हैं ना लोग कि यार मुझे एक साल हो गया राइटिंग करते हुए, रीडिंग करते हुए, मेरा स्कोर अप नहीं होता, तू तो अभी नया है एंड ऑल दैट, नहीं, और नए बंदे होते हैं ना वही पूरे चक में होते हैं, ठीक है। तो बात ये हुई कि दूसरी एक सिटी का प्लेयर आया एंड स्टेट चैंपियनशिप में तीन राउंड्स होते हैं और जो गवर्नमेंट एकेडमी का बंदा है उसको दो राउंड्स में हरा दिया। तीसरा राउंड है वो आने ही नहीं दिया। पहला राउंड भी वो दूसरे सिटी का बंदा जीत गया और दूसरा राउंड भी वही प्लेयर जीत गया। तो इससे क्या क्लियर होता है कि dedication is must, motivation is must. Never ever think about anyone, just believe in yourself and start working hard. जैसे घोड़ा होता है ना, उसके यहाँ पे ऐसे लगे होते हैं कि हाँ आसे पासे नहीं देखना तूने, सीधा ही जाना, ठीक है। तो वो चीज़ है, don't listen to anyone, just believe in yourself. Negativity तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, ठीक है, जहाँ से कुछ पॉजिटिव ज्ञान मिलता है उसको चैनल को SUBSCRIBE कर लो, ठीक है। Okay, so this is it for today's video. I hope you like it. Do subscribe and share it with your friends. Thank you.